नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC MTS exam 2021 के बारे में। आज हम देखने वाले हैं top expected math GK reasoning के क्वेश्चंस को। आज है 19 अक्टूबर, फर्स्ट शिफ्ट के लिए महत्वपूर्ण सवालों को देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर आप staff selection commission multitasking staff की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, इस बार आप SSC MTS में सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो आप सभी लोगों को बता दें, सबसे पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ SSC MTS के स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। तो आपके लिए यहाँ पर सब कुछ फ्री मिलने वाला है, सब कुछ फ्री मिलने वाला है। अभी जैसे ही आपके एग्जाम कंडक्ट करा दिए जाएंगे, एमटीएस का जो टायर वन पेपर है कंप्लीट हो जाएगा, उसके कुछ दिन बाद ही आपके लिए डिस्क्रिप्टिव पेपर की क्लासेस हमारे इस चैनल पर स्टार्ट होने वाली हैं, जिसमें आपको टायर टू के लिए सिखाया जाएगा कि कैसे ऐसे लिखते हैं, लेटर राइटिंग कैसे लिखते हैं, और जो जिन्होंने क्वालिफाई किया है SSC MTS को उनके द्वारा और सिखाया जाएगा आपको ऐसे और लेटर राइटिंग उन्होंने कैसे लिखा था, जिसकी आपको पीडीएफ भी मिलेगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिलेगी, कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। बस आपको एक ही काम करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। आज का अपना पहला सवाल है, एक टेबल की कीमत, मैथ का सवाल है, एक टेबल की कीमत साढ़े सात सौ रुपये है, चार प्रतिशत का नुकसान पर बेचा गया था, टेबल का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए टेबल थी, टेबल की कीमत कितनी थी भैया, साढ़े सात सौ रुपया। कितनी कीमत थी, साढ़े सात सौ रुपया उसकी कॉस्ट प्राइस थी। चार परसेंट के नुकसान पर बेचा गया, कितने परसेंट के पे, चार परसेंट। तो चार परसेंट कितना हो जाएगा, यानी कि एक बट्टा पच्चीस। क्लियर है भाई, चार परसेंट का मीनिंग कितना हो गया, एक बट्टा पच्चीस। क्लियर है, पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस या पचहत्तर, यानी कि तीस रुपया आएगा। क्या आएगा, तीस रुपया। आपसे पूछा गया है सेलिंग प्राइस, यानी कि विक्रय मूल्य पूछा है। सेलिंग प्राइस बराबर क्या होगा, आपका कॉस्ट प्राइस क्या था उसमें से आपको क्या कर देना है, कॉस्ट प्राइस में से आपको क्या करना है, आपका लॉस को माइनस कर दीजिए। क्लियर है, ऐसे करके समझ लीजिए। तो जो आपका सेलिंग प्राइस होगा वो कितना होगा, साढ़े सात सौ रुपया की भैया कीमत थी, तीस रुपये का उस पर घाटे पर बेचा गया, तो वास्तविक रूप से उस वस्तु को बेचा कितने में, सात सौ बीस रुपये में बेचा। कितने में बेचा दोस्तों, सात सौ बीस रुपये में उस वस्तु को बेचा। तो सेलिंग प्राइस सात सौ बीस रुपये हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई? देखिए कंप्यूटर के क्षेत्र में जो महान क्रांति थी 1960 में आई थी। कब आई थी, 1960 में। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य ने हमारा घर विद्यालय अभियान शुरू किया है? देखिए ये अपनी मामा की नगरी मध्य प्रदेश, जो कि वनों के क्षेत्र, वनों के वाले मामले में बात की जाए तो सबसे ज़्यादा वन यहीं पर पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। और इसका जो हाई कोर्ट है मध्य प्रदेश का कहाँ पर है, जबलपुर के अंदर इसका हाई कोर्ट है। इसकी राजधानी कहाँ है, भोपाल इसकी राजधानी है। और रोको टोको अभियान भी कहाँ पर चला था? मध्य प्रदेश के अंदर कोरोना के जो कोरोना काल चला था उसमें रोको टोको अभियान भी यहाँ पर चला था। सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या है? राष्ट्रीय उद्यान है। कुल मिलाकर ग्यारह राष्ट्रीय उद्यान हैं यहाँ पर। कान्हा, बांधवगढ़, पेंच, ये सभी कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश में ही हैं। तो हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान कहाँ शुरुआत की गई थी? मध्य प्रदेश में शुरुआत की गई थी इस अभियान की। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो स्कॉच गोल्ड अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? जनजातीय कार्य मंत्रालय को। किसको किया गया है दोस्तों? जनजातीय कार्य मंत्रालय को किया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग का है, बहुत आसान सा सवाल है। एक निश्चित कूट भाषा में T O A S T toast को five six three four five लिखा जाता है और train T R A I N को five nine three one zero के रूप में लिखा जाता है। उस कोड भाषा में टॉर्न को क्या लिखा जाएगा? देखिए बहुत आसान सवाल है, ऐसे सवाल पेपर में ज़रूर आते हैं। आप यहाँ से देखिए टी का मतलब यहाँ कितना है फाइव और टी का मतलब यहाँ कितना है फाइव और टी का मतलब यहाँ भी कितना है फाइव, यानी कि कॉमन हो गया टी तो, तो यहाँ टी का मतलब क्या हो जाएगा भैया? फाइव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पर ओ आ रहा है तो ओ देखेंगे, ओ इसमें है, इसमें है ही नहीं, तो ओ के लिए यहाँ सिक्स, तो ओ के लिए यहाँ सिक्स हो जाएगा। अब आ रहा है आर, इसमें टोस्ट में आर है ही नहीं, टी आर, आर के लिए क्या आ रहा है? नाइन का यूज हो रहा है, तो ये नाइन हो जाएगा। एन आ रहा है, एन के लिए क्या है यहाँ पर? एन के लिए है लास्ट वाला टर्म यानी कि जीरो, तो कितना हो जाएगा? जीरो। तो फाइव सिक्स नाइन जीरो क्या हो जाएगा भैया? फाइव सिक्स नाइन जीरो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों मैथ का है। कोई दुकानदार अपने सामान पर क्रय मूल्य से चालीस प्रतिशत अधिक मूल्य अंकित करता है, उस पर पच्चीस प्रतिशत की छूट दे देता है, तो उसका लाभ प्रतिशत बताइए। देखिए मान लीजिए सौ रुपये की कोई वस्तु है, उस पर चालीस परसेंट की क्या करता है? अधिक मूल्य अंकित करता है, यानी कि उस वस्तु को कितने में कर देता है वो? एक सौ चालीस रुपया में। उसके बाद क्या करता है? पच्चीस परसेंट की छूट दे देता है। तो भैया एक सौ चालीस पर पच्चीस परसेंट की छूट यानी कि एक बटा पच्चीस चौके सौ, एक बटा चार, चार से कैंसिल आउट करेंगे तो कितना होगा? चार तिया बारह, चार पंजे बीस, यानी कि पैंतीस रुपये की छूट दे देता है। यानी कि एक सौ चालीस रुपये को फिर देखिए सबसे पहले सौ रुपये की वस्तु थी, सौ को एक सौ चालीस में किया, एक सौ चालीस से अब वो छूट देने के बाद डिस्काउंट पैंतीस रुपये का देता है, वस्तु कितने की बची अब? एक सौ पाँच रुपये की। तो उसको जो प्रॉफिट हुआ वो कितने का हुआ भाई? शुरुआत में वस्तु कितने की थी? सौ की। अब वस्तु की कीमत क्या हो गई? एक सौ पाँच, यानी कि पाँच परसेंट का उसको क्या हो गया? कुल मिला के प्रॉफिट हो गया। तो कुल लाभ कितना होगा भाई? पाँच परसेंट होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद जिसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशंस की स्थापना होती है। इसी के साथ दो जुड़वा बहन यानी कि आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, इन दोनों की भी स्थापना ही इसमें होती है, मतलब 1948 में इनकी जाके स्थापना होती है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक की स्थापना होती है। संयुक्त राष्ट्र संघ के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो कौन हैं? एंटोनिया गुटारेस हैं। एंटोनिया गुटारेस हैं, कहाँ के हैं ये? पुर्तगाल के हैं। चलिए सबसे पहले आप लोग बताइएगा संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? इसका आंसर देखते हैं कौन दे सकता है, किसकी तैयारी कितनी अच्छी चल रही है पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? देखिए मंदिरों से रिलेटेड प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जाता है दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर है, कौन सा मंदिर? दिलवाड़ा मंदिर, तो ये राजस्थान के अंदर है, माउंट आबू के अंदर स्थित है। आपसे पूछ लिया जाता है मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है, मीनाक्षी, तो ये मदुरई के अंदर है, वैगई नदी के किनारे पर स्थित है। आपसे पूछ लिया जाता है अक्षरधाम मंदिर कहाँ पर है, तो ये अक्षरधाम मंदिर कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर स्थित है। ठीक, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जाता है कामाख्या मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका जो कामाख्या मंदिर है असम गुवाहाटी के अंदर स्थित है। तो सबरीमाला मंदिर ये वही मंदिर है जिस पर मतलब स्त्रियों के जाने पर बैन लगाया गया था, मतलब नहीं जा सकती, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी चला था, तो इम्पोर्टेंट बनता है। तो सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल में स्थित है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा देश इक्यानवेवीं इंटरपोल महासभा 2022 साल 2022 का आयोजन करेगा? तो इंटरपोल के बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा, I N T E R P O L E, ठीक है। तो इंटरपोल का जो 2022 में आयोजन करेगा ये कौन करेगा? भारत करेगा। कौन करेगा दोस्तों? भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसे हाल ही में U I D A I का नया सीईओ नियुक्त किया है? तो पंकज कुमार को। किसको किया है दोस्तों? पंकज कुमार को U I D A I का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, आसान सवाल है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं, पूछा जाता है। एस ए पी को डब्ल्यू ई टी लिखा जाता है तो किसको एक्स आई वी लिखा जाएगा? ठीक है, तो एस की बात करें तो एस मैंने हमेशा बोला है इस टाइप के क्वेश्चन में आप नंबरिंग सबसे पहले कीजिए। उन्नीस, ए आता है एक पर, पी आता है सोलह पर, डब्ल्यू आता है तेईस पर, ई आता है पाँच पर और टी आता है बीस पर। तो आप सीधा समझिए, उन्नीस और चार तेईस, एक और चार पाँच, सोलह और पाँच, सोलह चार बीस, यानी कि एवरी एलिमेंट में क्या हो रहा है, चार चार ऐड हो रहा है। तो आपको यहाँ क्या करना है, चार चार घटाना है। एक्स आता है चौबीस पर, वी आता है बाईस पर, आई आता है नौ पर। क्लियर है, चार चार घटा दीजिए भाई, चार इसमें से, चार इसमें से, चार इसमें से, तो ये बचेगा बीस, ये बचेगा अठारह। पहला बचेगा बीस, बीस पर क्या आता है टी, दूसरा बचेगा यहाँ बाईस में से चार गए अठारह, अठारह पर आता है आर, और नौ में से चार गए तो कितने बचे पाँच, पाँच पर क्या आता है आपका ई। क्लियर है, तो टी आर ई क्या हो जाएगा यहाँ पर, T R E, T R E इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक धावक एक धावक 200 मीटर की रेस 24 सेकंड में पूरी करता है, उसकी गति ज्ञात कीजिए। देखिए स्पीड का फॉर्मूला आपको पता ही है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, क्लियर है। तो 200 मीटर की रेस को तय करना है कितने समय में, 24 सेकंड में। भाई अब सेकंड को घंटे में बदलना है तो पहले मिनट में 60 का, फिर 60 का ऊपर गुणा कर देंगे भाग लगाने का मतलब, और घंटे में आ, किलोमीटर में बदलने के लिए मीटर को क्या करना है, 1000 का भाग लगा दीजिए, क्लियर है, ठीक। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये कितनी बार जाएगा, छः जीरो जीरो और एक जीरो इसमें से निपटा दीजिए, छः चार चौबीस, क्लियर है। चार से जाएगा पाँच बार और पाँच का गुणा किससे होगा, छः से, तो पाँच छक्के तीस, कितना हो गया, पाँच छक्के तीस किलोमीटर पर घंटे इस धावक की गति होगी किलोमीटर पर घंटे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, महारानी लक्ष्मीबाई का समाधि स्थल कहाँ है। देखिए समाधि स्थल से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे आपसे पूछ सकता है शांतिवन किसका है, तो ये है पंडित जवाहरलाल नेहरू का। आपसे पूछ सकता है राजघाट किसका है, तो ये महात्मा गांधी का है। आपसे पूछ सकता है चित्रा भूमि किसकी है, तो ये आपकी <clears throat> बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपसे पूछ सकता है, जैसे आपसे पूछ ले आ, किसान घाट किसका है, तो चौधरी चरण सिंह का किसान घाट है। और आपसे पूछ सकता है अभय घाट किसका है, तो मोरारजी देसाई का है अभय घाट। महारानी लक्ष्मीबाई का समाधि स्थल कहाँ पर स्थित है, तो ये ग्वालियर के अंदर स्थित है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया। एक्स किरणों का आविष्कार किसने किया, तो एक्स किरणों का आविष्कार किया था विलियम कॉनराड रॉन्टजन ने अठारह सौ पचानवे में। इसके लिए शायद इनको नोबेल प्राइज़ भी शायद बाद में मिला था, ठीक है, आप लोग बताइएगा मिला था या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम आप लिख के लिए छोड़ते हैं, देखते हैं कौन-कौन स्टूडेंट इस सवाल का सही जवाब दे पाता है। क्लियर है। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं यार दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। एसएससी की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.